तो अब तो अब आप शाइब आप सब्सक्राइब नियुक्त विल्लॉग उम्मिद एक आप सब लोग खैरियत से होंगे मैं भी खैरियत से हूँ चलिए जी आज कर विल्लॉग स्टार्ट रहता है आज हम बना रहे हैं चिकन बिल्यानी हदराबादी स्ट्राइल में इसमें मैंने ने वन केडी से कुछ कम पूश्ट मतलब चिकन लिया है चिकन के अंदर ये साले स्पैसिस अउनएट करेंगे सबसे पहले में गाल रहे हैं शान का मसाला बिल्यान का अब हम इसमें यूगर्ट डालेंगे बाकी ये सब कुछ हम सारे स्पैसिस डाल के इसको मेंएट कर आपनी तरफ से टोमाटो और लैमन जाद एड कर सकते हैं एक शान का पैक्ट डाल जाए कर सकते हैं को टीवी मर्चे अलग साइब कर सकते हैं हमने इसमें दहीन, पॉदीना, हरी मर्चें, टिमाटा, अधरे प्रसन का पेस, दो चमच खाने की और लेमन का जूर से समाट कर आए और उपर से मैंने इसमें और लाग दिया है, और लागने के बाद अच्छे से मिक्स करका हम कम अज कम भी इसको चिकन हमने अपना रख दिया है, अब कहाँ पे मैं पॉदीना, हरादनिया, हरी मर्चें तोड कर रख रही हूं एक बाक्स में, जो कि मैं टिशू पर या न्यूस तो यहा कर दें लो है, और यहा बहुंसके अफ़र में लिए कांथाय्स फीजे प्रॉदी के नाइओ वर्णतिमाएक भीर्वाव में नाइगा वे लनों जीए, जो कि मैं करेंगें ठावलगें यहा i'll i'mma और नीजा गरआ हैं और कि मैं भूल्न,स दिञाम के ने कांठीने क्योंकि इसका बहुत धहान रखना पड़ता है यह चानक पे जल्दी जल्दी फ्राइब लग जाती है वर नटाइल जी और जब फ्राइब प्राइब अब आ जाती हो यहां पे मुझे मेरे हुष्मन कर रहे हैं है प्राइब बनाने के लिए इसका आपको बात में बताऊंगे पहले हम इसको पैले सम पॉद्री ना भी रखनेंगे टेमार्टर और लेमन वाइन अब इसका योज में आपको बात में बताऊंगे कि किस तरीके से करना है बाकी अब हम बनाएंगे रायता चो के बिनाने के साथ ज़रूरी है हमारे गरे में सब शॉक सेकाते है तो रायता क आपकी मैंने लिये मेंट लेव्स और ग्रीन चिल्ली और गार्लिक और यहां पर साबो धनिया और जीरा इसको हम इसमें पूटले गी अच्छे से बाकी जब यह बिस जाएगा अच्छे से तो आप इसको योगर्ट में डाल दें और उपर से सॉल्ट इतना आपको चाहिए हम लोगों क्या थोड़ा से ठिक होती है योगर्ट जादा पतला बसंद नहीं करते हैं तो हमारी यहां पर जो चिकन हमें रखी वी थी वो हो चुकी है फॉर्टी मूंट्स तक तो फॉर्टी मूंट्स के बाद आप हम लोग बिल्यानी बनाएंगे यहां पर जो मैंने चावल हैं वो कमस कम एक खिंट पहले भी गो दिये थे अपने हाँ पर हमने पानी भी रख दिया और यह जो स्पैसिस हैं यह गरम मसालों हैं जो कि आप हम ज बिल्यान के फूल जीरा और जैफल जायवेतरी ले सकते हैं और यहां पर मैंने थोड़ी सी लॉंग और दारचीनी खा एक टुकड़ा दाला है और यहां फे मैं लैमन जूस डाली लैमन जूस बैसे इसलिए यूज करते हैं अगर आप लैमन जूस पानी में डाल देते हैं जिसमें आप चावल बॉयल होने उटें तो वह चावल टूपते नहीं आप इसके जगह सिर्का भी यूज कर सकते हैं और अगर आपको यह दोनों चीज़ यूज नहीं करने तो आपने चावल इत्यास से पकाने तो वैसे लेमन जूस में एड कर देती हूं कि चावल कहीं से खराब ना हो अक्सा लोग सिर्का भी यूज करता हैं अब यहां पर हम ढख देंगे उस वक तक जब तक इसमें बॉयल आने जाएं बॉयल आने के बार हम इसमें चावल एड करेंगे यहां पर जो हमारा चिकन था 40 मिंट्स राम ने रखा था आप चितनी देर रखेंगे उतना अच्छा टेस्ट आएगा चिकन में और यहां पर हमारी सैलट और राहता त्यार हो चुका है चिकन का हमें पानी खुश करना है जो कि दही की वज़ा से आ जाता है इसमें ना जो हमें पूरा पकाना नहीं है चिकन का इसी तरीके से बीस मीट की रेसिपी है जो कि मैं आपसे बाद में कभी शेयर करूंगे अपने विलॉक में यहां पर जो मैं जर्दे का रंग तेगार करूंगी तो मैं मिल्क में बनाओगी क्योंकि मिल्क में बनाने से इसके कलर बहुत अच्छा आता है आप लोग कभी ट्राय करके देखिएगा मिल्क का मैं पानी मैं नहीं बनाती हैं जड़ दे करा हैं मैं मिल्क में बनाती हैं तो यहां पर मैंने जड़ दे करेंगे पहले से बना के रख लेगी चीज़ा आप पहले से करके रख लें तो आपको प्रियानी की एंड की टाइम पर प्रॉब्म नहीं होती कि यह करना है वो करना है तो आपके पहले साथ साथ यह काम भी करना है मैंने आपके सारी पहले साथ स क्षाइन चे के अथ 1 चाहं लूंगर पाने के ठूब्नी थे रैप्रेम आफ करेंगे। अब जाएंगे loose की तरफेशनी हम चाहव extended है , में राइज राइस कілका है जब एक कनी तक पक हो जाना है करें कि नियुकल सटादी है मतलब कि कनी रह चाहती है थोड़ा से ताकी रहते चाहूए पकले में देखें आप अच्छी तरीके से बॉइल हो चुके हैं बस हम इसको थोड़ी से देर में कर लेंगे क्योंकि यह हो चुके हैं और यहां पर हम अपने राई से स्ट्रीन तेह रहे हैं और बाकी का प्रोसेस आप पर इखाते हैं किस तरीके साम तेह लगाएंगे वैसे तो यह तक्चे वाली गोश्ट की बियाने में तेह नहीं लगती यह जो सारा गोश्ट होता है एक ही साथ यह जो मतलब चिकन होता है यह एक साथ नीचे ही डाल दिया जाता है इसके उपर लुडस होती है तो यहां पर मैंने एक ही लगाई यह एक नीचे लगाई और इक से पड़ लगाई और इक स्टेंगे बाकी हम इसमें अपने व्राइट करने के बाद मैंने सबसे पहले अप कलर डाले क्यूंकर आप चीजों केह पर कलर डालें तो वह एक अच्छा लुप न लियमाट्र, लीमॉ, क्सक्राइब डाल है जो कि मैंने पहले से बनाकर हर चीज कट करकर रखी ती और आपको बिल्यानी के आइन में बताऊंगी क्या करण न यहाँ तो यह मैंने इसलिए कट करणा था और हम ने इसलिए एक तो बिल्यानी दे दूरा यह तो ऐसिते हैं अपर अब लोग को दे एंड